Hello and welcome to Yadnya Investment Academy. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे कंज्यूमर ड्यूरेबल्स कंपनी के बारे में जो एक स्मॉल कैप कंपनी है और B2B space में काफ़ी ज़्यादा काम कर रही है। तो हम जिस कंपनी के बारे में बात कर रहे हैं वो है Amber Enterprises. So Amber Enterprises India Limited, ये कंपनी 1990 में फॉर्म हुई थी एंड इस कंपनी को का जो मेन बिजनेस है वो रूम एसीज़ में ये लोग एस्टैब्लिश है। तो रूम एसीज़ में ये एक मार्केट लीडर है with almost 30% market share. अगर हम कंपनी की हिस्ट्री देखें तो 1990 वाला जो डेकेड है तो इनिशियली 10-12 इयर्स कंपनी ने शीट मेटल इस इंडस्ट्री में काफ़ी ज़्यादा काम किया। तो मल्टीपल इंडस्ट्रीज़ को वो शीट मेटल के कंपोनेंट्स बनाकर सप्लाई करते थे। फॉर एग्जांपल ट्रैक्टर्स, LCVs या और टेलीकम्युनिकेशन इंडस्ट्रीज़, ऐसी सब जगहों पे ये लोग शीट मेटल के प्रोडक्ट्स यहाँ वो लोग सप्लाई करते थे। सो कंपनी के जो करंट चेयरमैन एंड CEO है मिस्टर जसबीर सिंह, उन्होंने 2000 में इन the year 2000 उन्होंने इस कंपनी को ज्वाइन किया एंड उनका फर्स्ट जो मेन यहाँ पे उनका जो रोल था that was to find more opportunities for the sheet metal. तो वो नए वर्टिकल्स को एक्सप्लोर करने के लिए उन्होंने एसी को स्टडी किया एंड एसी सेगमेंट को स्टडी करते हुए उन्हें ये समझा कि एसी का जो इंडिया में डिमांड है वो बहुत ही मतलब नया है। इंडिया एक ट्रॉपिकल कंट्री है और एक ज़्यादा हॉट कंट्री है एंड फिर भी एसीज एक बहुत ही सुपर लग्जरी प्रोडक्ट था उस टाइम पे एंड उनका ये मानना था कि आगे जाके ये एक नेसेसिटी बन जाएगा। And he was very bullish on India's growth story. He was very confident कि एसी एक लग्जरी से एक नेसेसिटी में बहुत ही जल्द कन्वर्ट हो जाएगा एंड इसीलिए कंपनी ने एसी मैन्युफैक्चरिंग में अपना फोरे किया। So in the year 2003 Amber Enterprises ने OEM बन के यहाँ पे एसी में मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट किया। सो OEMs basically सिर्फ मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, जो डिज़ाइंस वगैरह होती है वो उनके कस्टमर्स की होती है। लेकिन over the period next 5-7 years में एम्बर को काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस आ गया and they also become more confident about this industry. तो उनकी भी जो अंडरस्टैंडिंग थी इस इंडस्ट्री के डिज़ाइंस वगैरह के रिगार्डिंग तो वो काफ़ी बढ़ गई। एंड इन the year 2012 उन्होंने ODM जैसे काम करना चालू कर दिया। So original design and manufacturing ये काम उन्होंने किया। तो अभी कंपनी पूरा एसी भी बनाती है, starting from the design to the packaging. तो पूरा प्रोडक्ट ये अपने कस्टमर्स के लिए बनाती है। साथ ही साथ ये और भी कई सारे वर्टिकल्स में प्रेजेंट है। कंपनी के जो करंट बिजनेस एप्लीकेशन है उसकी अगर हम बात करें तो वो कंपोनेंट स्पेस में भी काम करते हैं और फिनिश्ड गुड स्पेस में भी काम करते हैं in the HVAC industry. So ये heating, ventilation and air conditioning वाली जो इंडस्ट्री है वहाँ पे ये काफ़ी ज़्यादा एस्टैब्लिश्ड है। तो room ACCs, RCC components, mobility applications and commercial air conditioners, इन सभी में ये कंपनी काम करती है। So let's move on to the company's history कि ये कैसे टाइमलाइन 1990 में जब कंपनी ने खुद को एस्टैब्लिश किया एंड उसके आगे कंपनी की ग्रोथ स्टोरी कैसे रही उसको हम समझते हैं। तो 1990 में यहाँ पे इस कंपनी का इनकॉर्पोरेशन हुआ एंड 2004 में कंपनी ने अपने देहरादून का एक यूनिट एस्टैब्लिश किया। सो LG के लिए वो लोग AC में बेसिकली उन्होंने फोरे करके AC में यहाँ पे उन्होंने अपने कंपोनेंट्स वगैरह बनाने लगे। So as an OEM they started working in that period. उसके साथ साथ जैसे ही LG का AC वगैरह का भी इनको कॉन्ट्रैक्ट मिला, उसके साथ साथ वो दूसरे कंज्यूमर ड्यूरेबल प्रोडक्ट्स भी बनाने लगे। For example manufacturing of microwave ovens for LG। धीरे धीरे कंपनी ने अपने कई सारे जो उनके मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ है उनको एस्टैब्लिश किया and after that in 2012 company ने ऑर्गेनिक ग्रोथ से साथ इनऑर्गेनिक ग्रोथ पे भी फोकस करना चालू किया। सो यहाँ पे मल्टीपल एक्विजिशंस भी कंपनी ने करे इन 2012, 2017, 2019 एंड उसके बाद अगर आगे भी देखें तो 2020 से लेकर 2024 में भी कंपनी ने इनऑर्गेनिक ग्रोथ पे काफ़ी ज़्यादा फोकस किया है। कंपनी ने 2011 में ग्रीन इंडिया वेंचर फंड से एक फंडिंग रेस करी थी और 2012 में रिलायंस ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड से यहाँ पे उन्होंने फंड रेजिंग किया था। सो ये दो फंड रेजिंग मेजर रहे थे कंपनी के जर्नी में, जिन्होंने इस कंपनी को ग्रो करने के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्प किया। सो अगर हम कंपनी के वैल्यू चेन के पर्सपेक्टिव से ये चीज़ें समझे तो 2003 में कंपनी यहाँ पे शीट मेटल के प्रोडक्ट्स बना रही थी। उसके साथ 2007 में कंपनी ने हीट एक्सचेंजर्स का प्रोडक्शन चालू किया। So heat exchangers AC industry में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है। सो उसका मैन्युफैक्चरिंग इन्होंने 2007 में चालू किया। उसके बाद जो इंजेक्शन मोल्डिंग कंपोनेंट्स होते हैं वो कंपनी ने चालू करे। फिर मल्टीफ्लो कंडेंसर्स यहाँ पे उन्होंने बनाने का काम यहाँ पे 2010 में शुरू किया। 2012 से लेके आगे तक के फिर इनऑर्गेनिक ग्रोथ की स्टोरी भी यहाँ पे आने प्ले आउट होने लगी। तो 2012 में तो इंडक्शन मोटर्स उन्होंने बनाए, लेकिन 2018 में कंपनी PCBA जो प्रिंटेड सर्किट बोर्ड असेंबली होती है, इस PCB industry में उन्होंने फोरे कर लिया और 2019 में एक एक्विजिशन करके जो सिडवाल का एक्विजिशन है यहाँ पे, उसके एक्विजिशन के थ्रू कंपनी मोबिलिटी डिवीजन में अपना बिजनेस एस्टैब्लिश कर लिया। सो आगे की अगर हम बात करें पोस्ट 2019, सो 2021-22 में कंपनी ने पासियो का एक्विजिशन किया, जिसका अभी करेंटली नाम है एम्बर PR Technoplast. उसके बाद अगेन सेम ईयर में एक और एक्विजिशन किया उन्होंने, पायनियर टूलिंग सर्विसेज को एक्वायर किया जिसका करंटली नाम है परवर्तका टूलिंग सर्विसेज। तो ये भी कंपनी की एक सब्सिडियरी है। उसके बाद एसेंट सर्किट्स का इन्होंने एक्विजिशन किया। फिर कोरिया सर्किट जो एक सेमीकंडक्टर स्पेस में काम करने वाली कंपनी है, उनके साथ उन्होंने एक रिसेंटली MOU sign किया। एंड 2024 में अगेन कंपनी ने टीटागढ़ रेल सिस्टम्स के साथ एक JV form करी है जिसके अंडर वो अपने जो मोबिलिटी डिवीजन है उसको बूस्ट देना चाहती है। सो अगर हम कंपनी के रेवेन्यू मिक्स की बात करें कि कैसे इनका रेवेन्यू एंड एबिडा मिक्स है करंटली, सो जो 9 मंथ FY24 का अगर हम डेटा देखें तो 72% of the revenue comes from the consumer durables division. And वहीं अगर हम एबिडा की बात करें तो 61% of the EBITDA comes from that division. Electronics division revenue terms में सेकेंड लार्जेस्ट कंट्रीब्यूटर है जो ऑलमोस्ट 19% का रेवेन्यू यहाँ से आता है। And the third is the railway subsystem and mobility division. तो ये सबसे छोटा रेवेन्यू टर्म्स में ये सबसे छोटा सेगमेंट है, लेकिन अगर हम प्रॉफिटेबिलिटी की बात करें तो एबिडा टर्म्स में ये जिस सेगमेंट से रेवेन्यू आता था सिर्फ 9% का, वही एबिडा में 27% का कंट्रीब्यूशन कर रहा है। So that is the difference in the margins of these businesses की जो कंज्यूमर ड्यूरेबल्स है, जो इलेक्ट्रॉनिक्स डिवीजन है, ये जो दोनों सेगमेंट्स है इनके margins on a lower side है, सिंगल डिजिट मार्जिन्स यहाँ पे रहते हैं। इनफैक्ट इलेक्ट्रॉनिक्स डिवीजन के जो करंट मार्जिन्स है वो लोअर साइड पे है, लोअर सिंगल डिजिट पे है। बट जो इनके रेलवे के या जो मोबिलिटी डिवीजन के मार्जिन है that are north of 20%। So अभी हम बात करेंगे कि कंपनी कैसे अपने डिविजन्स में उन्होंने अपने आप को बाइफर्केट किया है। तो there are three major division जो आपने अभी रेवेन्यू मिक्स और एबिडा मिक्स पढ़ते हुए देखा। तो जो पहले जो सबसे बड़ा इनका डिवीजन है that is the consumer durables division. So consumer durables में कंपनी RAC में काम करती है, यानी कि रूम ACs में। उसके साथ साथ वो उसके कंपोनेंट्स भी बनाती है एंड नॉन RAC components भी यहाँ पे कंपनी बनाती है। सो जो RAC components है बेसिकली एयर कंडीशनिंग में यूज़ होने वाले यहाँ पे कंपोनेंट्स है and non RAC is for other consumer durables like refrigerators, washing machines, microwave, water purifiers, TVs, fans, telecoms, ऐसे कई सारे इंडस्ट्रीज़ में ये कंपोनेंट्स सप्लाई करते हैं। तो मल्टीपल यहाँ पे एप्लीकेशंस के लिए वो लोग प्रोडक्ट्स बनाते हैं। उसके साथ साथ वो इंजेक्शन मोल्डिंग के भी काम यहाँ पे वो लोग करते हैं। सो ओवरऑल कंपनी के पास इस सेगमेंट में 23 मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ है। सो हम यहाँ पे राइट साइड में देख सकते हैं कि कैसे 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 टाइप के प्रोडक्ट्स यहाँ पे बनाती है company. So RAC outdoor units and indoor units दोनों भी बनाती है कंपनी। उसके साथ साथ विंडो AC भी बनाती है। एंड ये नीचे अगर हम देखें तो ये मल्टीपल कंपोनेंट्स है, heat exchanger, sheet metals, motors, यहाँ पे compressor mufflers and cross flow fan, तो ऐसे कई सारे प्रोडक्ट्स ये लोग इस डिवीजन में बना रहे हैं। एक इंटरेस्टिंग यहाँ पे स्निपेट मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। सो जो कंपनी के करंट CEO and chairperson है मिस्टर जसबीर सिंह, उन्होंने अपने अर्निंग्स कॉन कॉल में बताया कि RAC का जो शेयर था, मतलब कंज्यूमर ड्यूरेबल्स का जो एक पार्ट है रूम ACs, उस RAC का जो ओवरऑल रेवेन्यू में मिक्स था वो 2018 में 72% पे था and it has reduced to 38%। So company ऐसा नहीं है कि RAC सब सेगमेंट खराब परफॉर्म कर रहा है, it's that कि कंपनी ने दूसरे एवेन्यूज़ को इतने अच्छे से एक्सप्लोर किया है कि RAC पे जो इनका बहुत ज़्यादा डिपेंडेंस था उसको वो कम कर सके एंड एक डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो बनाकर, डाइवर्सिफाइड प्रोडक्ट पोर्टफोलियो बनाकर अपने आप को रूम AC के जो सीजनैलिटी है, बेसिकली सीजनल बिजनेस है ये AC का, तो उस सीजनैलिटी इफेक्ट से भी अपने आप को इंश्योर कर सके। तो इसलिए उन्होंने दूसरे सेगमेंट्स में भी फोरे किया है एंड ये जो न्यू सेगमेंट्स है वो काफ़ी फास्ट ग्रोइंग है एंड इसी के वजह से वो कहते हैं कि जो RAC का जो कंट्रीब्यूशन है वो नेक्स्ट 2 इयर्स में, यानी बाय FY26 और बाय FY27, तो नेक्स्ट 2 to 3 years में 28 to 30% पे ये कंट्रीब्यूशन आ जाएगा। RAC industry की अगर हम बात करें तो ये काफ़ी अच्छे से ग्रो करने वाली इंडस्ट्री है। अगर हम वॉल्यूम टर्म्स में देखें तो FY19 से लेके FY23, सो 6.5 मिलियन यूनिट्स यहाँ पे AC के जो सेट्स थे वो FY19 में सेल हुए थे एंड FY23 में 8.4 मिलियन यूनिट्स यहाँ पे सेल हुए थे। सो अगर हम 4 इयर्स का यहाँ पे CAGR basis पे इंक्रीज देखें तो लगभग 6.6% का इंक्रीज यहाँ पे निकल कर आता है। सो यहाँ पे जो इंडस्ट्री की साइज़ है हमने दो अलग अलग लेवल्स पे कंपेयर करी है, एक तो मार्केट ऑपरेटिंग लेवल एंड दूसरा है OEM level. So market operating level मतलब जब मार्केट में AC बिका जाता है, बेचा जाता है, तो उस वक्त जो प्राइस है उस बेसिस पर जो इंडस्ट्री की साइज़ है वो क्या होती है, यानी कि एज अ कस्टमर जब हम AC लेने जाते हैं तो जो अमाउंट हम पे करते हैं that is forming part of this market operating price. So market operating price में भी यहाँ पे जो ग्रोथ है इंडस्ट्री की वो लगभग 14.2% की है। एंड अगर हम एवरेज मार्केट ऑपरेटिंग प्राइस देखें पर यूनिट बेसिस पे तो 7% का तो सिर्फ यहाँ पे प्राइस इंक्रीज़ है एंड अगेन वॉल्यूम इंक्रीज़ तो हमने 6.6% का यहाँ ऑलरेडी देख ही लिया था। लेकिन जो amber enterprises है ये एक B2B company है, so this is not much relevant. जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नंबर है इनके लिए, जो ज़्यादा रेलेवेंट नंबर है that is at the OEM level. So जो कंपनी जैसे एम्बर जैसे at an OEM level supply कर रही है, सो लास्ट 4 इयर्स में ऑलमोस्ट 16% से ये इंडस्ट्री ग्रो हुई है। एंड यहाँ पे जो अगर हम एवरेज प्राइस देखें पर यूनिट का, तो वो 15,000 से बढ़ के 21,000 पे आ चुका है। सो एक चीज़ हम यहाँ पे देख सकते हैं कि जो एवरेज प्राइस ग्रोथ है at the market operating level and at the OEM level, तो at the OEM level it has grown even faster. तो इसलिए जो एम्बर जैसे कंपनीज है जो B2B play में वो ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करी है इस पीरियड में। अगर हम एम्बर के रेवेन्यू की बात करें RAC और RAC components की, तो लगभग उनका जो FY23 में इस सेगमेंट से रेवेन्यू आता था वो 5,194 मिलियन या 519 करोड़ का यहाँ पे उनका रेवेन्यू है। सो लगभग 30% का, ऑलमोस्ट 29.4% का मार्केट शेयर कंपनी का है, जो कि लास्ट 4 साल में यानी कि FY19 से 22% से लेके सीधे 29% पे आ चुका है। अगर हम इंडस्ट्री की बात करें कि आगे जाके ये इंडस्ट्री कैसे ग्रो करेंगे, हमने हिस्टोरिकली तो देख लिया कि कंपनी के जो ये जो इंडस्ट्री है रूम एसीज की वो बहुत अच्छे से ग्रो हुई है, लेकिन आगे आने वाली जो ग्रोथ है वो और भी ज़्यादा बेटर बताई जा रही है। सो सिर्फ वॉल्यूम टर्म्स में अगर हम देखें तो 12% का इंडस्ट्री वॉल्यूम ग्रोथ की एक्सपेक्टेशंस यहाँ पे आ रही है। सो सिमिलरली मतलब वॉल्यूम ग्रोथ तो है ही, उसके साथ साथ जो प्राइस इंक्रीज भी हो गए तो उसकी वजह से जो ओवरऑल डोमेस्टिक सेल्स ट्रेंड यहाँ पे आएगा, so that is the value basis पे इंडस्ट्री जो ग्रो करेगी that is around 16%। तो 16% से सिर्फ RAC industry ही यहाँ पे आगे जाके ग्रो करेगी, ऐसी एक्सपेक्टेशंस मार्केट में आ रही है। नेक्स्ट हम बात करेंगे कंपनी के second division, that is the electronics division. So हमने देखा था कंपनी ने कुछ एक्विजिशंस किए तो जिससे उन्होंने प्रिंटेड सर्किट बोर्ड असेंबलीज में फोरे किया एंड उसी के साथ साथ उसी के साथ और ज़्यादा एक्सपांशन करते करते कंपनी का इलेक्ट्रॉनिक्स डिवीजन काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता हुआ नज़र आ रहा है। सो मैनेजमेंट भी इस डिवीजन को लेके काफ़ी बुलिश है। ऑलमोस्ट नेक्स्ट 2 इयर्स में इस मतलब FY24 से लेके FY26 management कह रहा है कि ये 2 साल में कंपनी इस सेगमेंट का रेवेन्यू डबल कर देंगी। साथ ही साथ वो मार्जिन इम्प्रूवमेंट की भी बातें कर रहे हैं इस सेगमेंट में, तो दोनों ही फैक्टर काफ़ी पॉजिटिव प्ले कर सकते हैं कंपनी के लिए in the electronics division. So इस डिवीज़न में बेसिकली कंपनी PCBS सबसे ज़्यादा बनाती है। सो what are PCBS? तो यहाँ पे हम देख सकते हैं जो सर्किट बोर्ड्स होते हैं, प्रिंटेड सर्किट बोर्ड्स, तो उसकी अगर पूरी असेंबली अगर हम देखें तो उससे PCBA कहते हैं। तो यहाँ पे जब किसी भी इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट में PCBA बहुत ही एक क्रूशियल कंपोनेंट होता है। तो कंपनी इलेक्ट्रॉनिक्स डिवीजन में PCBAs बना रही है and these PCBAs are not just for ACs, ये माइक्रोवेव भी है, रेफ्रिजरेटर भी है, टेलीविज़न है, सीलिंग फैंस है, स्मॉल अप्लायंसेज है। तो ऐसे मल्टीपल प्रोडक्ट्स के लिए यहाँ पे वो लोग PCBAs बना रहे हैं। उसके साथ साथ कंपनी टेलीकॉम सेगमेंट में भी अपना कंट्रीब्यूशन दे रही है। वो राउटर्स बना रहे हैं एंड अदर कुछ यूनिट्स भी वो लोग बना रहे हैं टेलीकॉम सेगमेंट में। नॉइज़ ये जो ब्रांड है उसके साथ कंपनी ने टाई अप किया है रिसेंटली एंड उसके under company wearables and hearables का जो सेगमेंट है उसमें स्मार्ट वॉच एंड एयरबड्स जैसे प्रोडक्ट्स ये लोग यहाँ पे बना रहे हैं। कुछ इनके प्रोडक्ट्स EV electronic vehicles जो है उसके भी एप्लीकेशंस में यहाँ पे ये यूज़ हो रहा है। सो लगभग 4 मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ है कंपनी की इस डिवीजन में across the country. So PCB के बिजनेस के बारे में अगर हम मैनेजमेंट की कमेंट्स देखें तो मैनेजमेंट ने एक पहले हिस्टोरिकल क्या कैसे इन्होंने फोरे किया वो बताया। तो एयर कंडीशनर PCB के साथ इन्होंने यहाँ पे अपनी जर्नी शुरू करी थी एंड उसके बाद रेफ्रिजरेटर्स, वॉशिंग मशीन्स, वो माइक्रोवेव जैसे कई सारे प्रोडक्ट्स इन्होंने PCB assemblies में ऐड किए। सो उसके बाद कंपनी ने हियरेबल्स एंड वेरेबल्स में फोरे किया, फिर उसके साथ साथ टेलीकॉम्स एंड स्मार्ट मीटर्स ऐसे कई सारी इंडस्ट्री में वो लोग अपना फोरे करते गए। सो अगर हम कंपनी के जो एक्सपेक्टेशंस है इस सेगमेंट से तो उसकी बात करें तो कंपनी कहती है कि उनके जो हिस्टोरिकल मार्जिन है वो 3% पे थे, लेकिन नेक्स्ट ईयर में यानी कि FY25 में they are targeting a margin of 7 to 7.5%। Margin में काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट आएगी एंड ये जो सेगमेंट है अभी तक के इस कंपनी के लिए सबसे लोएस्ट मार्जिन सेगमेंट था, तो वहाँ पे मार्जिन डबल हो रहे हैं। अगर ऐसा कंपनी का मानना है तो बहुत ही अच्छी बात है ओवरऑल कंसोलिडेटेड मार्जिन्स के लिए भी एंड रेवेन्यू भी यहाँ पे काफ़ी स्ट्रॉन्ग विजिबिलिटी कंपनी को दिखाई देती है, इसीलिए वो कह रहे हैं कि नेक्स्ट 2 इयर्स में इसे हम डबल कर देंगे रेवेन्यू को। तो इस वजह से कंपनी काफ़ी ज़्यादा बुलिश है in terms of the electronics division. So next division की हम बात करेंगे railway subsystems and mobility division. So इस डिवीजन में कंपनी रेलवे में यूज़ होने वाले एयर कंडीशनर्स बनाती थी। सो स्टार्टिंग में कंपनी उसी के साथ यहाँ पे कंपनी ने अपना प्रोडक्शन स्टार्ट किया था so via the acquisition of Sidwal. तो उसके साथ साथ फिर कंपनी गैंगवेज बनाने लगी, डोर्स बनाने लगी एंड उसके बाद फिर उन्होंने बसेस में भी केटर करना चालू कर दिया। सो मोस्टली जो AC buses होती है तो उनके लिए भी वो ACs provide करने लग गए। उसके बाद कंपनी ने कुछ दूसरे इंडस्ट्रीज़ में भी अपने एप्लीकेशंस ढूंढ लिए, for example defence, telecom, data centres, refrigeration and cold storage rooms जो होते हैं, तो वहाँ पे भी इन्होंने अपने प्रोडक्ट सप्लाई करना चालू कर दिया। सो रेलवेज़ की अगर हम बात करें तो इसमें कंपनी के पास सिर्फ एक ही मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी है अभी, जो कि नॉर्थ इंडिया में सिचुएटेड है। यहाँ पे अगर हम प्रोडक्ट्स देखें तो बेसिकली एसी से यहाँ पे उन्होंने फोरे किया, उसके बाद वो डोर्स में गए, उसके बाद फिर roof mounting and power packs में गए, उसके बाद कंपनी ने जो कंट्रोलर्स वगैरह जो दूसरे इक्विपमेंट्स लगते हैं वो सारे इक्विपमेंट्स यहाँ पे फॉर एग्जांपल इलेक्ट्रॉनिक थर्मोस्टेट, तो ऐसे सारे इक्विपमेंट्स ये लोग यहाँ पे बनाने लग गए। अगर हम कंपनी की ओवरऑल मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी की बात करें तो 23 manufacturing facilities are for the consumer durables, 4 electronics division के लिए एंड 1 रेलवे डिवीजन के लिए जो एक फरीदाबाद में सिचुएटेड है। सो कुल मिलाकर 28 मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ है। लेकिन कंपनी जब लिस्ट हुई थी इन 2018, जनवरी 2018 में कंपनी ने अपने आप को स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्ट किया था, तो उस वक्त कंपनी के पास I think सिर्फ 10 से 11 ही मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ थी। एंड अभी लाइक नेक्स्ट 6 इयर्स में तो कंपनी की जो मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ है वो 10-11 से बढ़ के ऑलमोस्ट 28 पे आ गई। तो 3x यहाँ पे काफ़ी स्ट्रॉन्ग ग्रोथ यहाँ पे नज़र आती है। तो इसीलिए कंपनी केपेक्स भी काफ़ी ज़्यादा कर रही है एंड एक स्ट्रॉन्ग ग्रोथ की तरफ ये लोग हमेशा हंग्री होते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा ग्रोथ ये लोग ये ला सके। सो एक इंटरेस्टिंग यहाँ पे एक चार्ट मिला था मुझे, तो that is what I am sharing with you currently. So जो EMS space है या जो इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग का जो पूरा स्पेस है, तो उसमें कौन से प्रोडक्ट्स कैसे मार्जिन्स और वॉल्यूम्स के बेसिस पे कैसे डिवाइडेड है, तो जो एम्बर के प्रोडक्ट्स है वो यहाँ पे इस क्वाड्रेंट में फॉल करते हैं, that is a high volume and low margin business. So हमने देखा RACs में एंड इलेक्ट्रॉनिक्स डिवीजन में दोनों ही जगह पे जो मार्जिन है वो सिंगल डिजिट की है, तो लो मार्जिन, बट यहाँ पे वॉल्यूम्स बहुत होते हैं, तो वॉल्यूम का गेम बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे एम्बर के प्रोडक्ट्स फॉल करते हैं। सो नेक्स्ट जो कंपनी के अगर हम सेगमेंट की बात करें कि सेगमेंट वाइज कैसे परफॉर्मेंस रही है, सो लास्ट 4 इयर्स के अगर हम 9 मंथ्स का डेटा देखें, सो कंपनी ने अभी इसके पहले तक के जो कंपनी का सेगमेंट्स जो थे वो अलग तरीके से वो लोग प्रेजेंट करते थे, एंड इसी साल से कंपनी ने सेगमेंट रिपोर्टिंग थोड़ी सी चेंज कर दी, तो इस वजह से फुल ईयर का सेगमेंट डेटा हमारे पास अवेलेबल नहीं है हिस्टोरिकली अगर हम बात करें तो। सो इसलिए 9 मंथ्स के बेसिस पे यहाँ पे कंपेयर करेंगे। सो तीनों ही सेगमेंट में रेवेन्यू जो ग्रो हुआ है वो 40% के आसपास ही ग्रो हुआ है। सो इलेक्ट्रॉनिक्स में 39%, रेलवेज़ में 44%। सो ऐसे काफ़ी अच्छी ग्रोथ यहाँ पे आई है। लेकिन कंज्यूमर ड्यूरेबल्स के लिए यहाँ पे एक बेस इफेक्ट का भी क्वेश्चन मार्क है कि बेस इफेक्ट की वजह से भी शायद इस कंज्यूमर ड्यूरेबल्स में यहाँ पे ग्रोथ ज़्यादा दिखाई दे रही है। एंड सिमिलरली अगर हम एबिडा लेवल पे ये कंपैरिजन करें तो 62% के एबिडा ग्रोथ यहाँ पे दिख रही है in the consumer durable segment. Electronics division में 38% की यहाँ पे ग्रोथ दिख रही है and railway and mobility division में 41% की एबिडा ग्रोथ दिख रही है। सो रेलवेज़ के मार्जिन मोर और लेस स्टेबल है एंड कंज्यूमर ड्यूरेबल्स के मार्जिन थोड़े से इम्प्रूव है। So again this is all थोड़ा सा बेस इफेक्ट की वजह से ये चीज़ें बायस्ड हो जाती है, लेकिन अगर हम फुल ईयर के बाद ये कंपेयर करें तो मे बी शायद कुछ डिफरेंट पिक्चर आ सकता है। तो अगर शायद बेस अगर हम अलग लें तो ये जो ग्रोथ नंबर्स है वो थोड़े से अलग दिखाई देंगे, ऐसा मुझे यहाँ पे लगता है। तो अगर हम मार्जिन्स के बारे में इतनी बात करें तो सेगमेंट मार्जिन्स के बारे में भी बात कर लेते हैं। सो इस एबिडा मार्जिन की अगर हम बात करें तो कंज्यूमर ड्यूरेबल्स का जो मार्जिन का रेंज है वो अराउंड 6% के मार्जिन इस सेगमेंट में कंपनी कर रही है एंड इनका टारगेट है कि ये थोड़ा सा यहाँ पे और इम्प्रूवमेंट आ सके। एंड बेसिकली कंपनी का कहना ऐसा है कि जो दूसरे कंपनीज जो इनके कस्टमर्स है, फॉर एग्जांपल वर्लपूल, ब्लू स्टार जैसी जो ब्रांड्स जो एसीज बना रही है, तो वो ब्रांड्स जो है इनके कुछ कस्टमर्स उसमें से खुद की in house manufacturing facility start कर रहे हैं। तो अभी इसमें होगा क्या कि there are certain pass through incomes जो बेसिकली कंप्रेसर कंपनी को इंपोर्ट करना पड़ता है। कंप्रेसर जो होता है वो एम्बर नहीं बनाते हैं, तो जब रेवेन्यू बुक होता है तो कंप्रेसर एज अ कॉस्ट भी बुक होता है एंड एज अ रेवेन्यू भी बुक होता है। तो उस वजह से जो पास थ्रू इनकम है वो उस वजह से रेवेन्यू ग्रोथ ज़्यादा दिखाई देती है एंड एबिडा मार्जिन्स कम दिखाई देते हैं। लेकिन कंपनी का कहना है कि एक कंज्यूमर ड्यूरेबल्स में एक स्ट्रक्चरल शिफ्ट यहाँ पे देखने को मिल रहा है because more and more players are doing in house capacity. तो यहाँ पे कंपोनेंट्स का जो सेल है वो ऑन अ हायर साइड रहेगा एंड जो ओवरऑल RAC का जो शेयर है वो ऑन अ लोअर साइड रहेगा। तो उस वजह से रेवेन्यू ग्रोथ थोड़ा सा यहाँ पे सबड्यूड दिखेगा as compare to the 40% growth जो हमने लास्ट 3-4 इयर्स में देखी। तो वैसे ग्रोथ नहीं रहेगी, लेकिन हाँ इसके वजह से जो मार्जिन है ओवरऑल मार्जिन यहाँ पे अच्छे से इंप्रूव हो जाएंगे। इलेक्ट्रॉनिक्स डिवीजन की अगर हम बात करें तो करंटली 4 to 5% के यहाँ पे एबिडा मार्जिन है। सो कंपनी का टारगेट है कि नेक्स्ट ईयर में 7 to 7.5% के मार्जिन यहाँ पे ये लोग अचीव कर ले और उसके अगले साल में यानी कि नेक्स्ट 2 इयर्स में double to double their revenue. तो यहाँ पे EBITDA margin improvement as well as revenue improvement, तो ये दोनों ही इस सेगमेंट के लिए प्ले आउट हो सकते हैं। Railway and mobility division is again a fast growing division. So overall अगर हम रेलवे इंडस्ट्री की बात करें तो in railway is a very hot industry. Government का भी काफ़ी फोकस है। इनफैक्ट हमारे जो करंट प्राइम मिनिस्टर है उन्होंने कहा है कि अगर वो लोग आते हैं वापस से, बीजेपी अगर पावर में आती है तो railway would be a focus centre. तो काफ़ी एक अच्छा यहाँ पे सही टाइमिंग पे शायद कंपनी ने इस सेगमेंट में अपना प्रेजेंस बना लिया है। एंड यहाँ पे जो मार्जिन्स है वो बहुत ही अमेजिंग है। मोर देन 22, 21, 22% के मार्जिन्स कंपनी कंसिस्टेंटली इस डिवीज़न में करती आ रही है। सो ये एक बहुत ही अच्छे फैक्टर है। अगर रेलवे का जो कंट्रीब्यूशन है इन the overall mix ये इम्प्रूव होते जाएगा and with this high margins तो कंपनी की ओवरऑल प्रॉफिटेबिलिटी में ये शूटअप करने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा ये डिवीजन। तो सेगमेंट वाइज रेवेन्यू मिक्स की अगर हम बात करें तो लास्ट अगर 9 मंथ का अगर हम डेटा देखें तो सेगमेंट वाइज रेवेन्यू मिक्स में ज़्यादा कोई चेंजेस नहीं दिखाई दे रहा है। सो जैसा कि मतलब FY21 के 9 मंथ्स में था तो सिमिलर वैसा ही हमें एक मिक्स यहाँ पे नज़र आता है। लेकिन अगर हम यही मिक्स एबिडा के टर्म्स में देखें तो एबिडा मिक्स थोड़ा सा चेंज होता हुआ नज़र आ रहा है, because consumer durables का एबिडा इन FY21 ये थोड़ा सबड्यूड था, उस वजह से मिक्स जो है वो थोड़ा सा ऑन अ लोअर साइड दिखाई दे रहा था। तो ये 50% जो एबिडा मिक्स था वो इमीडिएटली नेक्स्ट ईयर जब मार्जिन्स वहाँ पे रिकवर हो गए तो 63% के आसपास आ गया। तो अभी 61% पे एबिडा मिक्स, एबिडा कंट्रीब्यूशन इस सेगमेंट का। बट अगर हम रेलवे सबसिस्टम्स की बात करें तो 27% का यहाँ पे एबिडा कंट्रीब्यूशन इस सेगमेंट से आ रहा है। तो ये सेगमेंट एबिडा यानी कि बॉटम लाइन के पर्सपेक्टिव से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा कि ये सेगमेंट कितना फास्ट कंपनी ग्रो कर सकती है। So this is one of the key factor that would be tracking in when if you want to be invested in this company और if you are tracking this company. एक जो कंपनी का हिस्टोरिकल हमने टाइमलाइन देखा तो वो चार्ट हम वापस से देखेंगे। इसमें हम देख सकते हैं कि ये जो ऑरेंज बॉक्सेस है तो यहाँ पे कंपनी ने काफ़ी सारे एक्विजिशंस किए हैं। यहाँ एवर इलेक्ट्रॉनिक्स, PICL, ILJIN, Sidwal, ऐसे कई सारे एक्विजिशंस हैं। उसके आगे भी कंपनी ने कई सारे एक्विजिशंस यहाँ पे किए हैं। सो इसका अगर हम इम्पोर्टेंस देखें तो why this is important. So अगर हम FY23 का रेवेन्यू देखें तो एम्बर का जो स्टैंड अलोन रेवेन्यू है that is around 5000 crores and जो सब्सिडियरीज का रेवेन्यू है that is 1900 crores. सो ऐसे 6900 crores का रेवेन्यू कंपनी ने FY23 में बनाया था। लेकिन एबिडा की अगर हम बात करें तो एम्बर का जो स्टैंड अलोन रेवेन्यू जो स्टैंड अलोन एबिटडा है वो सिर्फ 259 करोड़ का है on a revenue of 5000 crore. वहीं पे सिर्फ 1900 करोड़ के रेवेन्यू पे सब्सिडियरीज जो है, जो उनके न्यू एक्विजिशंस है, वो 216 करोड़ का एबिटडा कर रहा है। So that is why these acquisitions are so important in Amber's growth journey. तो हम एक एक एक्विजिशन के बारे में समझेंगे कि कंपनी की कैसे थॉट प्रोसेस रही थी। सो PICL की अगर हम बात करें तो PICL में कंपनी का अभी करंटली 100% स्टेक है एंड 2012 में कंपनी ने PICL को एक्वायर किया था। सो PICL electric motors बनाती है and they cater to the RAC industry. तो कैप्टिव कंजम्पशन भी हो जाता है and as a component sale भी यहाँ पे PICL के प्रोडक्ट्स यूज़ होते हैं। सिडवाल जो है कंपनी का एक्विजिशन था for the mobility division. So railways में जो रूफ माउंटेड पैकेज यूनिट्स जो होते हैं एयर कंडीशनिंग के, तो उसका ये एक पैन इंडिया इनके पास सर्विस नेटवर्क था। सो जो रेलवे के कोचेज़ है इसमें कंपनी सिडवाल काफ़ी ज़्यादा एक्टिव रोल प्ले करती है। तो रेलवे को एसीज प्रोवाइड करने में सिडवाल का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा है। नेक्स्ट जो दो सब्सिडियरीज की हम बात करेंगे, एवर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड ILJIN। सो ये दोनों भी सब्सिडियरी 70% सब्सिडियरी है। एवर इलेक्ट्रॉनिक्स का एक्विजिशन 2018 में हुआ था एंड ILJIN का 2017 में। तो एक चीज़ यहाँ पे हम नोट कर सकते हैं कि दोनों भी जो कंपनीज है वो प्रिंटेड सर्किट बोर्ड असेंबलीज में काम करती है। सो एवर इलेक्ट्रॉनिक्स भी PCBA में है एंड ILJIN भी PCBA में है। यहाँ पे जो एप्लीकेशन इंडस्ट्री है वो दोनों की अलग है। For example, Ever Electronics is catering to washing machines and microwaves, whereas ILJIN it is catering to ACs, consumer durable products like washing machines and microwaves. उसके साथ साथ जो वेरेबल्स है like smart watches and smart bands, तो इन सभी में भी ये अपने PCBs develop कर रहे हैं। तो अभी रिसेंटली कंपनी ये दोनों कंपनीज को मर्जर के लिए अप्रूवल मिल गया है NCLT का। So these two companies will essentially be one company and company like Amber is planning कि ILJIN ये इलेक्ट्रॉनिक्स इंडिया प्राइवेट लिमिटेड को वो अपना इलेक्ट्रॉनिक्स डिवीजन का एक फ्लैगशिप यूनिट बना दे। इसके साथ साथ कंपनी ने कई सारे और एक्विजिशंस भी किए थे। फॉर एग्जांपल परवर्तका का जब इन्होंने एक्विजिशन किया, so it is again a backward integration for them. उसके साथ इन्होंने एम्बर PR का जब एक्विजिशन किया था तो क्रॉस फ्लो फैंस का यहाँ पे वो मैन्युफैक्चरर है, तो वो भी एक बैकवर्ड इंटीग्रेशन थॉट प्रोसेस से ही किया था। कंपनी ने एक होली ओन्ड सब्सिडियरी भी यहाँ पे सेटअप करी है इन USA। तो US में वो लोग ट्राई कर रहे हैं कि European markets and US markets में वो अपने प्रोडक्ट सप्लाई कर सके। So the thought is to go global and वहाँ पे भी वो अच्छा एक मार्केट शेयर अगर कमा पाए तो एक काफ़ी अच्छा पोजीशन रहेगा in the entire industry from the Amber's perspective. So उसके बाद अगर हम कंपनी के न्यू वेंचर्स की बात करें तो रिसेंटली कंपनी ने next base marketing private limited यानी कि जो नॉइज़ ब्रांड है उनके साथ एक जेवी फॉर्म करी। सो उसमें ये एक 50-50 जेवी है जिसमें जो manufacturing, assembly and designing of wearables and smart electronics products would be carried out by this JV। तो एम्बर या उस एम्बर की जो इलेक्ट्रॉनिक्स डिवीजन है ILJIN, तो उन्होंने यहाँ पे न्यू एक वेंचर फोरे करा है वेरेबल्स इंडस्ट्री में। एंड यहाँ पे उनका टारगेट है कि एक न्यू प्लांट सेटअप करे that would be Noida. And इस प्लांट का जो इन्वेस्टमेंट रहेगा अराउंड 10 to 15 crore का इन्वेस्टमेंट रहेगा। एंड उससे जो कंपनी का मिक्स रहेगा, जो रेवेन्यू जनरेट होगा जो इस जेवी से, that would be around 1000 crore. So although यहाँ पे मार्जिन्स कम रहेंगे लेकिन रेवेन्यू काफ़ी ज़्यादा ऐड हो जाएगा। एंड कंपनी का टारगेट है कि नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में ही ये लोग 1000 crore का मार्क क्रॉस कर जाएंगे। Next important acquisition is again in the EMS space. So Ascent Circuits Private Limited का एक्विजिशन यहाँ पे उन्होंने किया है कंपनी ने। एंड ये एसेंट जो है वो PCBs में काम करती है अगेन। सो इनका जो एसेंट का जो कस्टमर बेस है वो भी काफ़ी डाइवर्स है। तो एरोस्पेस, डिफेंस, मेडिकल, ऐसे कई सारे वेरिड इंडस्ट्रीज़ में वो लोग केटर करते हैं। तो इनकी जो इंपॉर्टेंट क्लाइंट्स है from the aerospace and defence industries अगर हम देखें तो इसरो है, BEL है, BHEL है, तो ये तीनों कंपनीज़ है। उसके अलावा ऑटोमोटिव में, टेलीकॉम इंडस्ट्री में, कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स इंडस्ट्री में ये लोग केटर कर रहे हैं। सो बेसिक थॉट प्रोसेस अगर हम इस एक्विजिशन का देखें तो जो EMS portfolio है amber enterprises का, उसको स्ट्रॉन्ग करने के लिए ही कंपनी ने इसे एक्वायर किया था। एंड इनके जो कुछ एप्लीकेशंस है वो कंपनी के लिए बैकवर्ड इंटीग्रेशन की तरह भी काम करेंगे। तो बैकवर्ड इंटीग्रेशन थॉट प्रोसेस से भी यहाँ पे कंपनी ने इस एसेंट का एक्विजिशन किया था। नेक्स्ट कंपनी ने कोरिया के एक यूनिट, कोरिया की एक कंपनी कोरिया सर्किट जो है, जो सेमीकंडक्टर स्पेस में काम करती है, उनके साथ एक MOU sign किया है। So what is this MOU about? So यहाँ पे एसेंट सर्किट्स जो है, so basically Amber and Korea Circuit की ये जो एक वेंचर है, उनका जो ऑब्जेक्टिव रहेगा that is to manufacture flex HDI semiconductor substrate PCBs। And जो उनका जो कोरिया सर्किट जो है वो अपना PCB manufacturing को स्ट्रॉन्ग करना चाह रही है, इसीलिए उन्होंने एम्बर के साथ यहाँ पे इंडिया में फोरे किया। तो ये एक थॉट प्रोसेस था उनके एंड से। And for Amber again it is a big big step because यहाँ पे उन्हें कई सारी चीज़ें में एक्सपीरियंस मिलेगा when it comes to satisfying the customers demands. So multi layer, double sided and single sided PCB जैसे सभी टाइप के PCBs यहाँ पे इस MOU के अंडर ये लोग मैन्युफैक्चर करेंगे। नेक्स्ट जो कंपनी ने एक JV form किया है that is with Titagarh railway systems. So ये एक लिस्टेड कंपनी है, जो लोग नहीं जानते तो रेलवे सिस्टम्स जो वैगन्स वगैरह इसमें टीटागढ़ का काफ़ी अच्छा प्रेजेंस है। सो सिडवाल जो कंपनी का मोबिलिटी डिवीज़न का की सब्सिडियरी है, तो उसमें सिडवाल एंड टीटागढ़ में ये जो JV form हुई है, so this would be a 50-50 JV जहाँ पे दोनों भी कंपनीज 120 करोड़ रुपीस इन्वेस्ट करेगी। सो एक शिवालिक्स नाम से ये JV form होगी and Shivaliks would again invest 20.21 million euros in a company called Titagarh Firma Railway, Titagarh Firma SPA Italy. So Italy के मार्केट में यहाँ पे वो लोग इन्वेस्ट करेंगे एंड इसी के साथ सिडवाल को इटली में एंड यूरोपियन मार्केट्स में एंट्री मिल जाएगी। सो कंपनी ने 2019 में सिडवाल को जब एक्वायर किया उसके बाद कंपनी ने काफ़ी ट्राई किया। इनफैक्ट लास्ट 2 इयर्स में उन्होंने बहुत ज़्यादा मेहनत करी कि वो ग्लोबल क्लाइंट्स को ऑनबोर्ड कर सके, लेकिन because of the lack of experience to serve global clients and global level पे उन्हें काम करने का एक्सपीरियंस नहीं था, इस वजह से कई सारे कॉन्ट्रैक्ट्स उनके हाथ से चले गए। इसी थॉट प्रोसेस से कंपनी चाहती है कि वो एक्सपीरियंस भी यहाँ से उनके पास आ जाए एंड वो अपना ग्लोबल प्रेजेंस भी बनाना चालू कर सके। सो क्या क्या प्रोडक्ट्स यहाँ पे अगर हम टीटागढ़ के जिस JV के बारे में अगर बात करें, सो कंपनी इंटीरियर्स बनाएगी जो रेलवेज़ में लगते हैं, तो सारे टाइप के इंटीरियर्स, सीट्स वगैरह सारी चीज़ें कंपनी यहाँ पे बनाएगी। उसके बाद दो रेलवे के कार्स को ज्वाइन करने के लिए जो कपलर्स होते हैं तो वो कपलर्स भी वो लोग यहाँ पे बनाएंगे। उसके बाद पैपीज, सीट एंड ग्रैब रेल्स, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे वो बना रहे हैं। एंड रेलवे टॉयलेट्स जो होते हैं वो भी वो लोग यहाँ पे इस सेगमेंट में बनाने वाले हैं। नेक्स्ट अगर हम कंपनी के मैनेजमेंट की बात करें कि उनका क्या पर्सपेक्टिव है, क्या थॉट प्रोसेस है टीटागढ़ के साथ ये JV करने का। सो कंपनी के जो CEO है उन्होंने बताया कि अब किसी भी रेलवे का या मेट्रो का पैसेंजर कार होता है, सो मेट्रो कार और पैसेंजर कार जो होता है उसका जो मटेरियल कॉस्ट होता है वो लगभग 6 करोड़ का होता है। सो 6 करोड़ में जो ACs लगते हैं जो टीटागढ़ सप्लाई सॉरी जो एम्बर सप्लाई करता है वो उसकी कॉस्ट होती है लगभग 25 से 30 lakh depending upon the qualities and various aspects. ठीक है, इसके बाद कंपनी ने डोर्स, गैंगवेज, पैंट्री में फोरे किया था, तो उससे उनका जो वॉलेट शेयर है वो 6 करोड़ में 80 लाख पे तक के आ गया। तो 75 to 80 lakhs rupees ये लोग यहाँ पे कर रहे हैं। लेकिन टीटागढ़ के साथ जब ये जेवी करेंगे एंड ये जो प्रोडक्ट्स हमने देखे वो सारे प्रोडक्ट्स का अगर वो ऑफरिंग देने लगे तो जो वॉलेट शेयर है वो इंक्रीज़ हो जाएगा टू अराउंड 2 करोड़ रुपीज़, यानी 1/3 of the material cost that would be in the wallet share of Amber Enterprises. तो जो इनकी ऑफरिंग्स है वो सब्सटैंशियली बढ़ जाएगी। सो अगर हम समराइज़ करें ये जो सारे एक्विजिशंस की हमने बात करी तो उसको कंपनी की ग्रोथ को ये एक तरह से समराइज़ करना चाहे तो कंपनी का जो रोड मैप है वो बेसिकली बैकवर्ड इंटीग्रेशन के ऊपर ही फोकस्ड रहा है। सो पहले उन्होंने एसीज़ में जब फोरे किया, उसके बाद उन्होंने IDUs ODUs के बाद हीट एक्सचेंजर्स बनाने लगे, फिर इंजेक्शन मोल्डिंग कंपोनेंट्स बनाने लगे, फिर मल्टी फ्लो कंडेंसर्स बनाने लगे और उसके बाद इंडक्शन मोटर्स बनाने लगे वाया एक्विजिशन ऑफ PICL। तो ये जो था ये पूरा कंज्यूमर ड्यूरेबल सेगमेंट को केटर करने वाले एक्विजिशंस एंड फोरेज थे कंपनी के। सो ऑर्गेनिक एंड इनऑर्गेनिक दोनों का मिक्स है। इनिशियली अगर हम देखें तो 2010-12 तक के कंपनी ऑर्गेनिक ग्रोथ पे काफ़ी ज़्यादा फोकस थी, बट उसके बाद कंपनी ने इनऑर्गेनिक ग्रोथ को भी अपना लिया by the acquisition of PICL। उसके बाद एवर इलेक्ट्रॉनिक्स और ILJIN के एक्विजिशन किए, सिडवाल का एक्विजिशन किया एंड उसके बाद जो रिसेंटली एसेंट का एक्विजिशन है, मल्टीपल JVs जो उन्होंने फॉर्म करी है। तो ग्रीन फील्ड के साथ साथ ब्राउन फील्ड ग्रोथ भी यहाँ पे वो लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं। इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि कंपनी के जो कस्टमर्स है वो काफ़ी बड़े नेम्स है। For example there is Panasonic, Blue Star, we have Daikin, again यहाँ पे अगर हम देखें तो हिताची है, फिर कैरियर है, वोल्टास है। तो इंडस्ट्री के सारे जो बड़े नाम हैं वो यहाँ पे amber enterprises के साथ कहीं ना कहीं जुड़े हैं, either through RAC entire unit production कर रहे हैं और through components business. So in fact IFB, LG, तो ऐसी कई सारी कंपनीज यहाँ पे एम्बर के क्लाइंट बेस में बड़े बड़े नाम से यहाँ पे जुड़े हुए हैं। अगर हम कंपनी का ओवरऑल एबिटा का स्ट्रक्चर देखें तो leaving apart the FY16 part, तो कंपनी का जो एबिटा मार्जिन है वो अराउंड 7 to 8% के बीच में रेंज करता है। लास्ट 3 इयर्स में पोस्ट कोविड अगर हम देखें तो ये जो मार्जिन है वो एक डिक्लाइनिंग स्टेज पे हमें नज़र आते हुए दिखे हैं। सो ऑल्दो जो जो कंपनी का एबिटा था वो इंक्रीज हुआ, लेकिन जो मार्जिन है वो डिक्रीज हुए। तो इसका मेजर रीज़न ये है कि रॉ मटेरियल कॉस्ट जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़े है पोस्ट कोविड, एंड अभी कहीं ना कहीं स्टेबिलिटी आते हुए नज़र आ रही है, लेकिन all kinds of raw materials have increase and ये कंज्यूमर ड्यूरेबल्स के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज था लास्ट 2-3 इयर्स में, because raw material cost की जो वोलेटिलिटी थी उसको उससे बेयर करते करते पूरी ही इंडस्ट्री को एक हीट यहाँ पे उसकी सहनी पड़ी थी। लेकिन अभी FY24 में थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट देखने को मिला है। Maybe it could also be because of railways, तो रेलवे अच्छा परफॉर्म कर रहा है, हाई मार्जिन है, तो उस वजह से भी यहाँ पे FY24 में कंपनी के एबिटा मार्जिन इम्प्रूव हुआ है। लेकिन जब ये डस्ट सेटल हो जाएगी थोड़ा सा, अभी हम जैसे देख रहे हैं कि जो रॉ मटेरियल की कॉस्ट है वो जितने इन्फ्लेट हुए थे उस लेवल से काफ़ी ज़्यादा करेक्ट हो गए, तो एक बार ये चीज़ें सेटल हो जाएगी तो मार्जिन्स भी वापस से इम्प्रूव हो गए। ऑल्दो कंपनी के ने जो अपने आप उनका जब लिस्टिंग हुआ था, उनका जो प्रॉस्पेक्टस आया था या जो DRHP हम कहते हैं, तो DRHP में कंपनी ने बताया था कि वो लोग हेजिंग टूल्स यूज़ करते हैं, बट जो हेजिंग टूल्स है वो उनके शॉर्ट टर्म ड्यूरेशन में, so this is again 6-7 years back की स्टोरी है। तो शॉर्ट टर्म हेजिंग ये लोग करते हैं जिससे थोड़ा बहुत रॉ मटेरियल का जो प्राइसिंग इम्पैक्ट है वो लोग उसको इंश्योर कर सके। उसके साथ साथ इनके प्राइस एस्केलेशन, जो मटेरियल प्राइस के इंक्रीज़ की वजह से प्राइस एस्केलेशन से वो कॉन्ट्रैक्ट में मेंशन होते हैं, लेकिन there is always a lag, इसी वजह से मार्जिन्स में थोड़ी बहुत वोलेटिलिटी नज़र आती है, specially when the raw material prices are on a higher side. Amber Enterprises ने काफ़ी ज़्यादा केपेक्स पे फोकस किया है in last 2-3 years. So FY22 में 433 करोड़ का यहाँ पे केपेक्स किया, उसके बाद FY23 में 727 करोड़ का केपेक्स यहाँ पे कंपनी ने किया है। सो लगभग 1100 करोड़ का केपेक्स लास्ट 2 फाइनेंशियल ईयर्स में किया। उसके बाद ऑलरेडी 9 मंथ FY24 में 262 करोड़ का केपेक्स किया। सो अगेन यहाँ पे उन्होंने एक्विजिशंस भी किए हैं, इन्वेस्टमेंट्स भी करी है JVs में, लेकिन उसके साथ साथ उन्होंने अपनी कैपेसिटीज़ भी रैम्प अप करी है। तो इस वजह से कंपनी के जो फैसिलिटीज़ है, जो उनकी कैपेबिलिटीज़ है, वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है and this could again support to increase their overall revenue. So अगर हम कंपनी का रेवेन्यू भी देखें तो consistently it is growing and that is a good sign. But again यहाँ पे मार्जिन्स अगर अच्छे से पैन आउट हो, मार्जिन इंप्रूवमेंट हो, so that would be a very good story for Amber Enterprises. So next हम बात करेंगे कंपनी के मैनेजमेंट के और उनके प्रमोटर्स के। सो जो कंपनी को करंटली मैनेज कर रहे हैं mister Jasbir Singh and mister Daljit Singh. So ये दोनों सगे भाई है एंड इनके फादर मिस्टर करतार सिंह ने amber enterprises की शुरुआत करी थी इन 1990। सो 2000 में मिस्टर जसबीर सिंह ने इस कंपनी को ज्वाइन किया, And eventually he became the chairman and CEO of the company. और जसबीर सिंह के पास लगभग 21% स्टेक है कंपनी में एंड दलजीत सिंह जो छोटे ब्रदर है, जो यंगर ब्रदर है, उनके पास 18% का स्टेक है इस कंपनी में। स्टेक की अगर हम बात करें तो प्रमोटर ग्रुप में जो तीन मेजर शेयर होल्डर्स है, that is Mister Jasbir Singh, Mister Daljit Singh and Mister Kartar Singh, जो ओरिजिनल फाउंडर पर्सन है इस कंपनी के। उसके साथ साथ Ascent Investments, Government of Singapore, Kotak, Franklin, HSBC, उसके बाद वेलिंगटन ट्रस्ट, एडलवाइज, ऐसे कई सारी FIs and DIs के लिस्ट में, इनफैक्ट गोल्डमैन सैक्स भी यहाँ पे इन्वेस्टेड है। तो कई सारे strong names, strong FII DIs के नेम्स इस कंपनी के साथ जुड़े हुए हैं। अगर हम कंपनी के जो FII DI के मिक्स की बात करें तो FIIs have consistently held this company. So लगभग 29% का स्टेक सितंबर 21 में FIIs hold करते थे एंड दिसंबर 23 में भी एक सिमिलर परसेंटेज यहाँ पे दिखाई देता है, 28.29% ऑफ स्टेक। लेकिन हम DIS की अगर बात करें तो DIS almost 8.86% यहाँ पे हेल्ड करते थे कंपनी में, वो 14.67% पे आ चुका है। तो DIS ने काफ़ी ज़्यादा स्टेक बढ़ाया है इन लास्ट 2-2.5 years इस कंपनी में। जो प्रमोटर होल्डिंग है वो कंसिस्टेंट रही है। इनफैक्ट एक मार्जिनल यहाँ पे इंक्रीज देखने को मिला, लेकिन एक अच्छी चीज़ है कि ऑल्दो it's 40% stake ही है प्रमोटर्स के पास, लेकिन फिर भी कंपनी में वो लोग कंसिस्टेंटली इन्वेस्टेड है। तो अभी हम की रिस्क की बात करेंगे कि इस कंपनी के लिए क्या क्या इंपॉर्टेंट रिस्क है। सो एक चीज़ हमने डिस्कस कर ली थी कि raw material volatility is a very big threat for this company की रॉ मटेरियल प्राइसेस अगर बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं तो कंपनी के मार्जिन जो है वो सडनली गिर जाते हैं। उसके बाद client concentration is another problem. Company का जो मेजॉरिटी रेवेन्यू आता है वो टॉप 5-7 कस्टमर्स ही लेके आते हैं, लेकिन इसके लिए कंपनी स्टेप्स भी उठा रही है। तो उन्होंने RAC divisions को या पूरे कंज्यूमर ड्यूरेबल्स डिवीजन के मतलब डाइवर्सिफाई करके उन्होंने इलेक्ट्रॉनिक्स में गए, उसके बाद वो मोबिलिटी डिवीजन में आ गए। So they are trying to de-risk this concentration. तो कंसंट्रेशन कम करने की यहाँ पे स्ट्रैटेजी इन प्लेस नज़र आती है। अगेन कंपनी का major revenue is from AC, either through direct RAC बना के या फिर कंपोनेंट। सो जो AC segment है ये भी काफ़ी ज़्यादा सीजनल है, तो जैसा वेदर होता है उस वजह से उसके ऊपर AC की सेल डिपेंड होती है। फॉर एग्जांपल FY24 के Q1 में अनसीजनल रेंज की वजह से AC जो इंडस्ट्री है उसका सेल कम हो गया था, तो उस वजह से FY24 एक म्यूटेड ईयर रहेगा। एंड ऐसा कुछ अगर होता है अगर आगे जाके तो ये कंपनी के लिए नेगेटिव हो सकता है।
नेक्स्ट जो रिस्क यहाँ पे है कि कई सारी कंपनीज जो है इन हाउस मैन्युफैक्चरिंग पे भी फोकस कर रही है, तो इस वजह से जैसे जैसे उन कंपनी की मतलब जो एम्बर के क्लाइंट्स हैं उनकी खुद की अगर कैपेबिलिटीज़ बढ़ती गई, उनका एक्सपीरियंस बढ़ते गया, एंड if they think कि मतलब वो बैकवर्ड इंटीग्रेशन कर लिए एंड वो तो फिर जो एम्बर कंपोनेंट्स भी सप्लाई कर रहा था तो वो भी एक थ्रेट हो जाएगा कि कंपनी ये जो मतलब OEMs है वो अगर खुद मैन्युफैक्चर करने लग जाए तो वो सारी कंपनीज में फिर एम्बर के क्लाइंट से उनका कंपटीशन बन जाएगा। एक और इम्पॉर्टेंट यहाँ पे रिस्क हमें देखना चाहिए, that is custom duties. So China के जो गुड्स है, जो कंपोनेंट्स है बेसिकली चाइना में जो प्रोड्यूस होते हैं वो they are way cheaper than what Amber is providing, and इसी वजह से जो कस्टम ड्यूटीज़ के बाद जो है एम्बर के प्रोडक्ट्स बेनिफिशियल दिखते हैं। लेकिन अगर कस्टम ड्यूटी हट जाती है तो ये एक रिस्क हो जाएगा because the Chinese products they would be very attractive in terms of cost to the customers. Valuation की अगर हम बात करें तो कंपनी करंटली 78-79 के पी पे ट्रेड कर रही है। तो हिस्टोरिकली अगर हम देखें तो लास्ट 5 ईयर में इनका मीडियन पी है वो रहा है अराउंड 62.69। सो 63-64 के मीडियन पी पे ये कंपनी ट्रेड हो रही है। लेकिन इसका एक रीज़न यहाँ पे ऐसा है कि थोड़ा सा जून 20 यानी कोविड के पहले का तो अगर हम लीव भी कर दें तो कोविड के बाद भी अगर हम देखें तो पी भी वो काफ़ी ज़्यादा वोलेटाइल था। मे बी यहाँ पे जो EPS है वो कम था, तो उस वजह से भी कंपनी के जो पी है वो ऑन अ हायर साइड दिख रहा है। लेकिन अगर हम रिसेंटली भी देखें तो कंपनी का जो पी बढ़ा हुआ दिख रहा है तो वो अगेन EPS के वजह से ही यहाँ पे एक थोड़ा सा हाइक यहाँ पे नज़र आता है। लेकिन अगर हम दूसरी EMS companies देखें, फॉर एग्जांपल केन्स है, डिक्सन टेक्नोलॉजीज़ है, so these all companies have always traded at a premium valuation. Kaynes तो एक काफ़ी न्यू कंपनी है, लेकिन डिक्सन की अगर हम बात करें तो वो कंटिन्यूसली एक EMS strong EMS player है and it is continuously trading at a very good rich valuations. तो इस वजह से एम्बर में भी ये वैल्यूएशंस कैसे पैन आउट करेंगे तो this would be interesting, because अगर हम कंपनी के स्टॉक प्राइस की बात करें तो स्टॉक प्राइस हैज़ इंक्रीज। इस पीरियड में अगर हम देखें तो ओवरऑल कंज्यूमर ड्यूरेबल्स ने यहाँ पे सभी कंपनीज इस पीरियड में अंडर परफॉर्म करी थी। एंड यहाँ पे अगर हम देखें जो रिसेंट फॉल आया है तो अगेन 30% का फॉल लास्ट फरवरी से भी हमें देखने को मिला स्टॉक प्राइस में। सो बेसिकली यहाँ पे कंपनी एक स्मॉल कैप कंपनी है, जो स्मॉल कैप की रैली हुई थी तो उसके बाद जो करेक्शंस भी आए तो amber enterprises में भी वो करेक्शन हमें देखने को मिला है। So this was all about Amber Enterprises. तो एक काफ़ी इंटरेस्टिंग कंपनी है, एक यूनिक बिजनेस मॉडल है। अपने आप को बैकवर्ड इंटीग्रेट करके इस कंपनी ने एक स्ट्रॉन्ग मोट यहाँ पे डेवलप कर लिया है, जिस वजह से जो चाइनीज़ काउंटर पार्ट्स है या जो जापानीज़ काउंटर पार्ट्स है उन्होंने अभी तक के इंडिया में एंट्री नहीं ली है। लेकिन अगर कंपनी अपने मार्जिन्स अच्छे से इम्प्रूव कर पाए, because again EMS player है एंड जो अगर हम देखें कि एक हाई वॉल्यूम तो यहाँ पे कंटिन्यूसली रहेगा, लेकिन अगर मार्जिन्स ये लोग इम्प्रूव कर पाए तो एक बहुत ही अच्छी स्टोरी बन सकती है। And we definitely feel that this is a small cap company that should be on your watch list. So अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक कीजिए और अपने व्यूज़ कमेंट्स में बताएं, और ऐसे ही और फंडामेंटल एनालिसिस के लिए बने रहिए Yadnya Investment Academy के साथ। Thank you.